नमस्कार, आज तक AI के राशिफल स्पेशल शोव में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपकी AI N का नैना आज यानी शनिवार को कैसा रहेगा आपका दिन, किस राशी वालों की खुलेगी किसमत और किनहे रहना होगा सतर आज के शोव में इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे, साथ ही ये भी बताएंगे कि आज आपके लिए कौन सा अंक और रंग शुब है, तो आए शुरू करते हैं आज का कारेक्रम सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी की, मेश राशी वाले आज प्रतिसपर्धा में रुची दिखाएंगे, आपके नेत्रित्वक शमता में बढ़ोतरी होगी और आपके चारों और शुबहता का संचार रहेगा इस राशी वाले लोग आज लक्षियों पर फोकस बनाए रखेंगे, आज आप करियव और व्यापार में अच्छा प्रदर्शन करेंगे, आथ और नौ अंकाप के लिए लखी रहेंगे, पीला रंग आपके लिए शुब होगा अब चलते हैं व्रिश राशी की तरफ, व्रिश राशी वाले व्यफसाइक गतिविदियों में आगे रहेंगे, आज आपको सभी का साथ मिलेगा और आपके मान सम्मान में भी व्रिद्धी होगी इस राशी वाले आज बड़ अपन का भाव रखेंगे, आज आपको अनुभव का लाव मिलेगा और आज आप पुरस्कृत हो सकते हैं 4, 6 और 8 नंबर आपके लिए शुब रहेंगे, समुद्री रंग आपके लिए लखी हो सकता है व्रिश के बाद बारी है मिथुन राशी की मिथुन राशी वाले आज भागेशाली बने रहेंगे आज आपकी आस्था और विश्वास को बल मिलेगा इस राशी वाले लोग आज धार्मिक गतविदियों से जुडेंगे आज आप सभी शेत्रों में अच्छा प्रदर्शिन करेंगे और आपको दोस्तों का साथ भी मिलेगा चार, पांच और आथ हंकाप के लिए लखी रहेंगे आस्मानी रंग आपके लिए शुब होगा अब बढ़ते हैं करक्राशी की ओर करक्राशी वाले आज अपनी सारी जिम्मेदारियों को निभाएंगे आज आप जोखिम भरे कारियों से बचेंगे और बढ़ों से सलाह लेंगे इस राशी वाले लोगों के लिए सलाह है कि आप किसी भी तरह के प्रलोभन से बचें आज आप अपनी सेहत का विशेश ख्याल रखें दो, चार और आठ नंबर आपके लिए शुप रहेंगे मून्स्टोन कलर आपके लिए लखी हो सकता है कर्ट के बाद नंबर है सिंग राशी का सिंग राशी वालों के लिए आज निजी मामले पक्ष में बने रहेंगे आज आपकी नेतरित्वक शमता को बल मिलेगा और आप संबंधों को मजबूत बनाने की कोशिश करेंगे इस राशी वाले लोग अपनी वानी और व्यवहार में संतुलन बनाए रखेंगे आज आपका दामपत्य जीवन भी खुश हाल बना रहेगा एक, चार और साथ अनकाप के लिए लखी रहेंगे कथाई रंग आपके लिए शुप होगा अब कन्या राशी की चर्चा करेंगे कन्या राशी वाले आज समाद सेवा से जुर सकते हैं आज आप बजट के हिसाब से चलेगे और लेन देन में साफधानी बरतेगे इस राशी वाले लोगों के लिए सला है कि आप निवेश पर नियंत्रन रखें आज आपका मनोबल उचा रहेगा चार, पांच और आठ नमबर आपके लिए शुप रहेंगे नीला रंग आपके लिए लखी हो सकता है अब बात करेंगे तुला राशी की तुला राशी वालों के करीबियों से मतभीद दूर होंगे आज आपके घर में खुशाली आएगी और आपका व्यक्तिकत प्रदर्शन भी अच्छा रहेगा इस राशी वाले लोग कारोबार में बहतर प्रदर्शन करेंगे आज आप सभी लोगों का भरोसा जीतेंगे चार, छेह और आथ अनकाप के लिए लखी रहेंगे ग्रे कलर आपके लिए शुप होगा अब बारी है व्रिष्चिक राशी की ग्रिष्चिक राशी वाले अपने व्यवहार से प्रभावशाली बने रहेंगे आज आपको बड़ों का साथ मिलेगा और आप अपनों से करीबी बढ़ाएंगे इस राशी वाले लोगों के लिए सला है कि आप निजी मामलों में धैर्य दिखाएं आप सुनी सुनाई बातों पर भरोसा करने से बचे आथ और नौ नंबर आपके लिए शुप रहेंगे पीताम बरी रंग आपके लिए लखी हो सकता है व्रिष्चिक के बाद धनू राशी की तरफ चलेगे धनू राशी वाले साहस और पराक्रम से अपनी जगह बनाएंगे आज आपके संपर्क का दाइरा बढ़ा होगा और आप लोगों से मेल जोल बढ़ाएंगे इस राशी वाले लोगों को आज कोई बड़ी उपलब्दी हासल हो सकते है आज आप सुप सुविधाओं पर जोर देंगे तीन और आथ अनकाप के लिए लखी रहेंगे पीला रंग आपके लिए शुप होगा अब मकर राशी के बारे में जानेंगे मकर राशी वालों के घर में हर्श और आनन्द का माहौल बना रहेगा आज आपके संस्कारों को बल मिलेगा और आप अपने सभी वचन निभाएंगे इस राशी वाले लोगों को आकरशक प्रस्ताव मिल सकते हैं आज आप किसी भव्या आयोजन में शामिल होंगे चार और आठ नंबर आपके लिए शुब रहेंगे बैंगनी कलर आपके लिए लखी हो सकता है मकर के बाद बात करेंगे कुम राशी की कुम राशी वाले आज नीती नियमों का पालन करेंगे आज आपके सारे संकोच दूर होंगे और आपका जीवन स्तर भी सवरेगा इस राशी वाले लोग आज रचनात मककारियों से जुडेंगे आज आप किसी पुराने दोस्त से मुलाकात कर सकते हैं चार और आठ अंक आपके लिए लखी रहेंगे हलका भूरा रंग आपके लिए शुप हो सकता है आखिर में मीन राशी की चर्चा करेंगे मीन राशी वालों को रिष्टेदारों का समर्थन मिलेगा आज आप विदेश यात्रा पर जा सकते हैं इस राशी वाले लोग दान धर्म में रुची लेंगे और समबंधों में समविदन शीलता बनाए रखेगे आज आपके लिए लीगल मामले उभर सकते हैं तीन और आठ नंबर आपके लिए शुप रहेंगे दलदली रंग आपके लिए लखी होगा आज तक AI के राशिफल स्पेशल शोव में आज बस इतना ही आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए एपिसोड में जहां हम सभी राशियों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे तब तक आप बने रहें हमारे साथ आपका दिन शुप हो